नमाज़कार साथियो आप सभी का सुवागत ते जिकसलान में दोस्तो वार्षिक परिशा 2020 थे इस कष्या 9 के लिए गणित का पेपर है वो लेकिया आच चुके हैं तो यह पर देख सकते हैं पूरे आपके पूर्णांग 100 नमबर के हैं यह सब को आपको पता है यहां भी ज्य पूचा जा रहा है निमलिकित में से कौन से संक्या आपरी में है दोस्तों लगाता है यह परसंट रिपेटेट क्यूशन होते हैं जो की पर्मे और पर्मे संक्याओं के बारे में आपको पूचा जाता है तो यहां पर इस परसंट का सई आंसर जाएक ऑप्शन नमबर सी 2-5 यह आपके क्या है आप पर्मे संक्या है अगला परसंट देकी दोस्तों यहां पर अगला परसंट है बहुपद P आपका इदर रहे तो यह माइनस का एक इदर चला जाएगा ठीक है अब यहाँ पर x की value find out करेंगे तो नीची की आ जाएगा आपका 2 आ जाएगा तो माइनस 1 बटा 2 आपका आ जाएगा जो की option number c में दिया गया है यह मैंने solve करके भी आपको बता दिया है नेज देखिए सर्म समी का x-y square का मान है वो क्या होगा यह दोस्तो आपका whole square वाला formula है अब यहाँ पर x square आ जाएगा ठीक है अब यहाँ पर आपको क्या करना है सीधी सीधी आपकी जो गात है उनको आपको multiply करना है तो पांस की पाउर 14 बन गया आपका माइनस पे तो यह आपका answer हो गया इसपार देखिए अगला है निर्देसांग तल के चारो भागों में बाटते हैं उन्हें क्या के लाते हैं तो इसको पांच चतुरांस बोल देंगे ठीक है अगला परसे देखिए दोस्तों यह अगला क्यों आपका होडिजन और एक होता है वर्ट्रिकल अब यहां पर सेथिज रेखा बोली गए तो शेथिज रेखा आपकी यह हो जाएगी ठीक है और आपकी उर्द्वादर होती है उ को बोलते है Y X तो आपका असर होजाएगा यह वाला यदि बराबर को बद्वर्म में से एक अनुर्ण का होता है एक इसक है hang B O L B B A… उस नस या चाहिए होता है तो आपने नंबर A आपका उल्च two आंकली पास करता हूं next question देखिए दोस्तों यहाँ पर समकोन तिरबूज में सबसे लंबी बुजा है वो कौन सी होती है तो दोस्तों समकोन तिरबूज की बात की गई है समकोन तिरबूज कैसे बनेगा ऐसे बनेगा समकोन का मतलब क्या होगा जो 90 degree का angle होता है अब यहां पर सबसे लंबी जो बूजा होती है वो आपकी करण होती है इसको अपन क्या बोलते हैं करण बोलते हैं यहां पर दोस्तों अगर मैं इसको मानूं यह दो है और यह भी दो है तो यह कितनी होती है पांच होती है ठीक है यह ध्यान रखना आप इस परकार से ने से कि अर्ध वर्थ कौन है वो कितने डिगरी का होता है अब यहां पर हम बात करेंगे पहले पूरे अकोंड की यह मालीची कि पूरा आपका वर्थ है अब पूरा वर्थ है वो कितने डिगरी का होता है तहों पिरो वह साबिए इसको ने आदा कर दिया क्या पर पहले बात हो लिए अब अर्थवर्थ क कॉण यह पे वर कह बात की गए तो यह आपका बन जाता है अर्थاش एक अर्दवर्द का कौन कलिकि इसमें तो कोई कोंड बनेगा नहीं पूरा तो कौन बनेगा यहाँपे तो यह आपका 90 को जाए महां पर जाता है उसका pretend कौन कितना होगा तो फिर वह आप को Channel सी कहलाए गा टिक यहाँपे समानता चतरवूज में होते हैं तो एक समानता चतरवूज हम बना लेता है हैं आपको क्या करते हैं सम्दीबाव हो कर रहे हैं उप्रोग बाते हैं यह होगी सबसे नमबर डी है वो आपका सैंधे यहां रहें है पर सेनular Uh लौ क्या होगा तो बेलन का वक्र्ड in पर्रशटर canoe की सरकार डोस्थ में यहां पर क्ना नीचे जह घौला है आप देख पार है नीचे गोले probation का प्रेंड Сп Randy है तो प्ल प्लाइब होता है और लेक्साप सब्सेद को करता एंद लेक्त पर इसके बसी हीशाप से आपना नहीं है चीजों को समजना है। यहां पर देखिये अगला क्यू से नहीं है जिसमेंना इ tu आफ रिक्त स्तानों की पूरति clapping करना है। nós रहाएं जिसमें पेंसिल लगाने का विधान होता है उसको अपन क्या बोलता है बिंदू कहलता है एक्स अक्स से बिंदू की दूरी है वह Y कोटी कहा जाता है उसको ठीक है यह माली जी यह एक्स अक्स है यहां से कोई दूरी यहां पर है तो यह क्या है आपका Y कोटी में है अगला दे कितना है दो वाई में एक और दो यह इधर आ गया अब यहां की दूरी भूची गई है तो जो यह दूरी है यह वली यह कितनी आपकी एक है ठीक है आगे देखें आपे दो घात वाले बहुपध है वह दीवगात बहुपध गया लाते हैं सिदा-सिदा आपको लिख देना है प्रतेक एक पर्मे संक्या होती है तो प्रतेक पर्मे संक्या क्या होती है आपकी प्राकर्थ संक्या होती है आपको यहां पर क्या लिखना है प्राकर्थ संक्या लिखना है ठीक है सब कुछ लिखा गया है प्र पर्मे आप इसका स्कीन सूर्ट भी लेना चाहते हैं तो इसक याँ पे लिखा गया है चार आप इसको आपSilोगो कर सकते हैं इसको आप डिवैड भी कर सकते हैं 32 की पावर बटा पास दिया गया है मतलब 32 की पावर क्या है 500 अक्टीज से भाग दीजी अगर आप इसको इसकार बनाएंगे तो आपका 48 बिट नहीं बागी थोड़ा सा आपको गुमा पिरा के कैसे भी अगर आपको आता है तो वह तच्छी बात है वरना तो आप इसको आराम से कर लेंगे तो गात कितनी होगे आपकी 3 होगे जो आपका दीवगात बहुपद होता है उसमें अपन बोलते हैं ना 2x2 लिखते हैं पहले पहले तो दीवगात इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसके उपर गात 2 होती है अब यहाँ पर देखिए बहुपद 2-x2 प्लस x3 में x2 का गुणांक है वह आपको लिखना है तो यहाँ पर दोस्तों x2 का जो गुणांक है यहाँ पर इस फॉर्मूले की बात करूंगा तो इसका गुणांक कितना है एक है माइनस एक तो यह आपको लिख दिया गया है आगे देखिए कार्थिये तल में किसी बिंदू की इस्तित निर्दायित कर यहाँ देना रही है यहाँ बना लिख दित्तित यही लिखा गया है दित्य में ठीक है तो पता लग गया किसे आ रहा है यहां देखिए 10.5 cm त्रिजा वाले गोले का प्रश्टिय छेतरफल वह आपको गयाद करना है अब आपको सारे जो फॉर्मूले हैं वह थोड़ा से याद करने होंगे अब यहां पर देखिए प्रश्टिय छेतरफल गयाद करने का फॉर्मूला है आपका वह आपको फॉलो करना है यहां पर देखिए 4 पायार एक चत्रफुज के कौन 3,5,2 और 13 के अनुपात में है उस चत्रफुज के सभी कौन कितने डिगरी के होंगे तो यहां पर चत्रफु और 13 कितने हो गए 16 हो गए 16 और फिर आपको 9 कांट के 25 हो गए 25 और 5 कितने हो गए 30 तो यहां पर मेरा हो गया 30 X इसके साथ है अब मेरे को क्या करना है एक कौन की वेली फाइंड आउट करनी है तो यह मैंने 0 से 0 काटा और यहीं काटा बारत के 36 मतलब X कितने का डिगरी का आ सब्सक्राइब करने के बाद बार पर इसको कर लेंगे ठीक है चलिए अगले परसन की बात करते हैं आपको दिया गया है ई और एप करमसे तिर्भूज ABC की बुजाए हैं बुजाओं AB और AC के मध्य बिंदू दर्शाएं गये हैं तो BF बराबर CF है वो क्या है या नहीं है य दिए फ्सके मध्य बिंदू और C इसको मध्य बिंदू यह आपको homesagen इसको मध्य बिंदू इसको करना है जिए इसको डिवाइड कर रहा है तो यह आपको क्या कर ना है इसको सिद्ध करना है जोड़ हो गई मतलब व intertw टेखा है PQ और RS परसपर बिनदू आपर परतीशेद कर रही है देखें ये इदर से ओर फिर परतीशेद कर रही है यदि POR और ROQ 5 और 7 है तो सभी कोन आपको याद करना है मतलब आपको कॉनद आउट करना है यहां पर डितीगी है O कोन दिया गया है पहले तो P O R ये दिया गया है और साती R O Q तीक है R O Q ये वल्ला दिया गया है ठीक है ये 5 अनुपास 7 में है ठीक है तो एक value आपको पता लग गई एक कोन की तो आप उसको multiply करके दूसरे की find out कर लेंगे यहापर देखिए अगला क्यूशन आपको दिया गया है यदि A C बराबर B D है तो सीद कीज़े A B बराबर C D होगा इसमें आपको ये formula में input करना है आप देखिए कार्तितल में बिंदू 5,005,25,57,52 का इस्तान निर्दारित करना है तो ये आप उसमें आराम से कर लेंगे जो भी निर्देसांग आपन याद करते हैं ठीक है शीदे गुणा की बिना मान आपको गयाद करना है 103 गुणा 107 है इसको मतलब आपको पेपर में ग गुणा 107 आपको दिया गया है ठीक है अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा सबसे पहले देखिए गुणा मेरा लेंथली पड़ रहा है तो मैं क्या करूँगा इसको 100 से गुणा कर लूँगा 100 गुणा 107 किया मैंने तो सीदी सीदी दो 0 लग गई आगे अब मेरा 3 बच गया तो 100 से गुणा करना आसान होगा तीन से गुणा करना भी आसान होगा तो हमें 103 से मल्टिप्लाइ करने की आवशकता नहीं बढ़ेगी इसकी बात देखिए आपर यह सारे क्यूशन आपको फटापट याद कर लेना है 5 divided by root 3 minus root 5 के हर का पर्मेकरण करना है तो यह पूरी संक्या एक बन जाएगी आप इसको मल्टिप्लाइ करने के बाद यह पूरी संक्या एक में इंक्लूड हो जाएगी एक ही आपका मलब बन जाएगा मलब रूट 3 को रूट 3 से उना करेंगे तो क्या आएगा आपका 3 ही तो बनेगा आदा रादा को आपको जोड़ेंगे तो क्या बनेगा एक बन जाएगा complete हो जाएगा ऐसे इसको फॉलो करेंगे यह सब आपको आते हैं आप इसको कर पाएंगे ठीक है नेक्स देखिए आप फटा फटा आपको इसकी इन्सोर्ट ले सकते हैं आगे देखिए आपको क्या माइन वह फाइंड आउट करना है के कि मान के लिए आपको देखिए समिकर्ण दिया गया है यहाँ पर दिया गया है 2x प्लस 3 y बराबर के है इसका हल करना है तो आप इजील के कर पाएंगे अगले वीडियो में आपको कोई आपको देखिए तीन ट्री वाला क्यूशन इसमें आपको के कमान गयात करना है यहाँ पर एक आपको क्या दिया गए प्राइक्ता वाला क्यूशन है वह आप आरामसी कर लेंगे ठीक है उंचाई 14 cm वाले लंब वर्थी बेलन का पर अगले वीडियो में आपको कोई भी कमेंट आप मुझे कमेंट कर देना दन्यवाद